किसी भी जैव समुदाय का अपने ही अजैव समुदाय के साथ एक घनिष्ठ संबंध होता है या अंतर संबंध होता है। इस अंतर संबंध को ही हम परितंत्र कहते हैं। किसी भी परितंत्र में दो प्रकार के कारक पाए जाते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि किसी भी प्राकृतिक आवास में दो प्रकार के कारक पाए जाते हैं। एक है जैविक कारक और दूसरा है अजैविक कारक। जैविक कारक जिसे हम अंग्रेजी में बायोटिक फैक्टर कहते हैं, वहीं अजैविक कारक जिसे हम एबायोटिक फैक्टर कहते हैं। चलिए दोनों कारकों को एक एक करके हम देखते हैं। जैविक कारक, बायोटिक फैक्टर, इसके अंतर्गत जितने भी सजीव, चाहे वो पेड़ पौधे हों चाहे वो जीव जंतु हों, सभी शामिल किए जाते हैं। वहीं एबायोटिक फैक्टर यानी अजैविक फैक्टर्स में जो निर्जीव होते हैं, जैसे हमारे आसपास निर्जीव वस्तुएं, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की, क्या है? नदी, तालाब, पहाड़, पत्थर, ताप, दाब, मृदा, ये सभी किस में आएंगे? अजैविक कारक में आएंगे। ये सब अजैविक कारक होते हैं। सजीव कारक यानी बायोटिक फैक्टर्स को पुनः पोषण के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है: उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। उत्पादक जिसे अंग्रेजी में प्रोड्यूसर कहा जाता है, उपभोक्ता जिसे कंज्यूमर कहा जाता है और अपघटक जिसे अंग्रेजी में डीकंपोजर कहा जाता है। चलिए आइए एक एक करके देखते हैं कि ये क्या है। उत्पादक, हमारे आसपास भोज्य पदार्थों का निर्माण करने वाले कौन हैं? ये आप भली भांति जानते हैं। जी हाँ, हमारे आसपास भोज्य पदार्थों का निर्माण करने वाले हरे पेड़ पौधे हैं। अब ये हरे पेड़ पौधे भोज्य पदार्थों का निर्माण क्यों करते हैं? क्योंकि इन हरे पेड़ पौधों में हरे रंग का एक वर्णक पाया जाता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। पर्णहरिम इसका एक दूसरा नाम है। क्लोरोफिल पर्णहरिम की उपस्थिति में ये पेड़ पौधे सूर्य के प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में क्या करते हैं? बदलते हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो हरे पेड़ पौधे हैं वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की सहायता से सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं। चूंकि पेड़ पौधे भोज्य पदार्थों का निर्माण स्वयं करते हैं, इसलिए इसे हम स्वपोषी भी कहते हैं या आत्मपोषी भी कहते हैं। यानी हमारे संपूर्ण परितंत्र में या पर्यावरण में उत्पादक केवल और केवल कौन है? पेड़ पौधे हैं। इन पेड़ पौधों के अलावा एक और उत्पादक की भूमिका निभाता है, वह है शैवाल, वो भी हरे रंग की। इन शैवालों को जिनमें हरा रंग पाया जाता है उन्हें भी उत्पादक की श्रेणी में रखा गया है, क्योंकि इनमें भी क्लोरोफिल की उपस्थिति होती है। और इस शैवाल से तो आप भली भांति परिचित हैं।
बायोटिक फैक्टर का दूसरा प्रकार है उपभोक्ता, उपभोग करने वाले, जिसे अंग्रेजी में कंज्यूमर कहा जाता है। उत्पादक यानी पेड़ पौधों के द्वारा जो भोज्य पदार्थ का निर्माण किया गया उसका उपभोग जो भी जीव करेंगे वो उपभोक्ता की श्रेणी में आएंगे। यानी उपभोक्ता वो जीव होते हैं जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं। यानी ये कैसे होते हैं? परपोषी होते हैं। परपोषी यानी अपने पोषण के लिए दूसरों पर आश्रित रहना। कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से ये उपभोक्ता जो होते हैं वो अपने भोजन के लिए उत्पादक पर निर्भर करते हैं। उपभोग के आधार पर उपभोक्ता को क्रमशः चार भागों में बांटा गया है। पहला है आपका प्राथमिक उपभोक्ता, जिसे अंग्रेजी में प्राइमरी कंज्यूमर कहा जाता है। प्राइमरी कंज्यूमर यानी इसके अंतर्गत ऐसे जीव जंतु आते हैं जो सीधे पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, यानी सीधे जो पौधों से ही अपना भोजन ग्रहण कर लेते हैं, जैसे गाय, भैंस, हिरण, खरगोश, चूहा और टिड्डा। ये सभी जीव कैसे हैं? अपना भोजन डायरेक्ट पौधों से प्राप्त कर रहे हैं, इसीलिए ये सारे जीव कैसे हैं? शाकाहारी। शाकाहारी जीव को अंग्रेजी में कहा जाता है हर्बीवोर्स। चूंकि ये अपना भोजन डायरेक्ट पौधों से प्राप्त कर रहे हैं, सीधे प्रत्यक्ष रूप से पौधों से, पौधे से ग्रहण कर रहे हैं, इसीलिए इसे हम शाकाहारी जीव कहते हैं। उपभोक्ता का दूसरा प्रकार है द्वितीयक उपभोक्ता यानी सेकेंडरी कंज्यूमर। प्राथमिक उपभोक्ता के को भोजन के रूप में ये द्वितीयक उपभोक्ता जो है वो ग्रहण करते हैं, यानी जो शाकाहारी जीव हैं उनको ये द्वितीयक उपभोक्ता जो है वो अपने भोजन के रूप में क्या कर लेते हैं? ग्रहण कर लेते हैं। और इसी कारण इसे हम प्रथम श्रेणी के मांसाहारी जीव भी कह सकते हैं। मांसाहारी जीव यानी कार्निवोर्स। इसके अंतर्गत सांप, छिपकली, मेढक, गिरगिट, मैना इत्यादि आते हैं। उपभोक्ता का तीसरा प्रकार टर्सरी कंज्यूमर यानी तृतीयक उपभोक्ता है। तृतीयक उपभोक्ता जो होते हैं उसके अंतर्गत ऐसे जीव शामिल हैं जो सेकेंडरी कंज्यूमर यानी द्वितीयक उपभोक्ता को खाने वाले जीव हैं। यानी ये जो जीव होते हैं वो सर्वोच्च मांसाहारी जीव हैं, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं? प्रथम श्रेणी के मांसाहारी जीवों को अपने भोजन के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि टर्सरी कंज्यूमर जो होते हैं वो सर्वोच्च मांसाहारी जीवों का समूह है। इसके उदाहरण हैं शेर, चीता, बाज, गिद्ध और बिल्ली।
उपभोक्ता का चौथा प्रकार, जिसे हम सर्वाहारी भी कह सकते हैं, सर्वाहारी को अंग्रेजी में कहा जाता है ओमनीवोर्स। ओमनीवोर्स मतलब ऐसे जीव जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों को ही अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, यानी जो पौधों से प्राप्त भोज्य पदार्थों को भी ग्रहण कर सकते हैं और भोजन के रूप में प्राप्त किए हुए शाकाहारी जीवों को भी भोजन के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। यानी ये डायरेक्ट पौधे से भी अपना भोजन लेते हैं और अन्य जीवों से भी अपना भोजन ग्रहण कर सकते हैं, इसलिए इसे हम सर्वाहारी कहते हैं। इसके अंतर्गत कुत्ता, बिल्ली और मनुष्य आते हैं। ये तो बात की अभी तक हमने जैविक कारक यानी बायोटिक फैक्टर की, यानी किसी भी प्राकृतिक आवास में जो बायोटिक फैक्टर हैं वो पोषण के आधार पर इन तीन भागों में बांटे जा रहे हैं। इसका तीसरा प्रकार है अपघटक, जिसे अंग्रेजी में हम कहते हैं डिकम्पोजर। अपघटक, डिकम्पोजर यानी किसी भी चीज को अपघटित करने वाले, यानी हमारे प्राकृतिक आवास में जब ये उपभोक्ता और उत्पादक दोनों की ही मृत्यु हो जाती है तो उनके, उन जीवों के शरीर को ये उपभोक्ता क्या करते हैं, सड़ाते हैं। यानी ये कहीं ना कहीं हमारे प्राकृतिक आवास या परितंत्र या पर्यावरण की सफाई का काम करते हैं। इसे भी हम सफाई मित्र कह सकते हैं। यानी जो अपघटक है इसकी मुख्य भूमिका क्या है, अपघटक जो होते हैं वो उत्पादक और उपभोक्ता की मृत्यु होने पर इनके शरीर को सड़ाते हैं और उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। उत्पादक में वे सूक्ष्म जीव होते हैं जो जीवों के शरीर को सड़ाकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। इस बात को हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि उत्पादक जो होते हैं वो जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में बदलते हैं और फिर भोजन के रूप में उसे ग्रहण करते हैं। इसके अंतर्गत कवक और जीवाणु शामिल हैं। अपघटक पर्यावरण को साफ सुथरा रखने में या किसी भी जीव के प्राकृतिक वास को साफ सुथरा रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बच्चों, आपसे यह प्रश्न पूछा जाता है कि अपघटक किसे कहते हैं और अपघटक जो है यह किसी भी पर्यावरण में किस प्रकार की भूमिका का निर्वहन करते हैं। और कई बार आपसे यह प्रश्न भी पूछा जाता है कि यदि प्राकृतिक वास से या पर्यावरण या परितंत्र से अपघटक को हटा दिया जाए तो क्या होगा। आप खुद सोचिए, अगर हम अपघटक को हटा देते हैं या किसी भी परितंत्र या प्राकृतिक आवास में अपघटक को हटा दिया जाए तो अपघटक के हटने से जितने भी जीव जंतुओं के जो मृत शरीर हैं वो सड़ेंगे नहीं, यानी वहाँ पर सफाई नहीं होगी और सभी जीव क्या होंगे, वैसे की वैसे बने रहेंगे। तो सोचिए ये अपघटक कितनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं।
प्राकृतिक आवास का जो दूसरा मुख्य कारक है वह है अजैविक कारक, जिसे हम अंग्रेजी में एबायोटिक फैक्टर कहते हैं। अजैविक, जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं, इसके अंतर्गत निर्जीव चीज़ें आती हैं, जैसे हवा, ताप, वायुमंडल की विभिन्न प्रकार की गैसें, है ना। तो चलिए अब हम देखते हैं कि यह कितने प्रकारों में बांटा गया है। अजैविक कारक भी तीन भागों में बांटा गया है, अकार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक और जलवायु। यानी हम ये कह सकते हैं कि अजैविक कारक को पुनः तीन भागों में बांटा गया है, अजै अकार्बनिक कारक में, दूसरा कार्बनिक कारक में और तीसरा जलवायु कारक में। अकार्बनिक कारक, जिसे हम अंग्रेजी में इनऑर्गेनिक फैक्टर्स भी कह सकते हैं, इसके अंतर्गत मृदा, फास्फोरस, गंधक, लोहा, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, लवण, पानी और हमारे वायुमंडल में उपस्थित विभिन्न प्रकार की गैसें जैसे ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन इत्यादि इसमें शामिल हैं। इन सभी का हमारे वातावरण में चक्रण चलता रहता है और चक्रण चलने के कारण ये पुनः क्या हो जाते हैं, मृदा और मिट्टी को प्राप्त हो जाते हैं। एबायोटिक फैक्टर का दूसरा जो घटक है वह है ऑर्गेनिक सब्सटेंस, यानी कार्बनिक घटक। कार्बनिक घटक के अंतर्गत कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, लिपिड इत्यादि आते हैं। एक बात जो हमें यहाँ पर ध्यान देनी है वह यह है कि ये जो अकार्बनिक पदार्थ यानी जो इनऑर्गेनिक फैक्टर्स जो होते हैं वो जब जैविक कारक में प्रवेश करते हैं तो ये जैविक कारक में प्रवेश करके कार्बनिक पदार्थों में बदल जाते हैं और कार्बनिक पदार्थों का निर्माण हो जाता है। यानी ये अकार्बनिक पदार्थ जैविक कारक के शरीर में प्रवेश करने के पश्चात कार्बनिक पदार्थ में बदल जाते हैं और उस जीव की मृत्यु होने के पश्चात यह पुनः मृदा में चले जाते हैं या पेड़ पौधों को प्राप्त हो जाते हैं। यानी एक तरह से ये चक्रण चलता रहता है। अजैविक कारक का तीसरा प्रकार है जलवायु कारक, जिसे अंग्रेजी में हम कह सकते हैं क्लाइमेटिक फैक्टर्स। क्लाइमेट यानी हमारे जलवायु से संबंधित कारक। तो जलवायु से संबंधित कारक कौन-कौन से हैं? तो है वायु, ताप, दाब, प्रकाश, मिट्टी, नमी और सूर्य। हम सभी जानते हैं कि हमारे पूरे पर्यावरण में, में जो सूर्य है वो ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। तो ये सभी जलवायु कारक के उदाहरण हैं।
इन कारकों का, यानी इन अजैविक कारकों का प्रभाव कहीं ना कहीं जैविक कारकों पर पड़ता है। इसके पूर्व भी हम देख चुके कि किस तरह से कुटुमसर की गुफा में पाई जाने वाली कानी मछली, जो कि जैविक कारक का उदाहरण है, पर अजैविक कारक यानी वहाँ पर चूना युक्त पानी, चूना चूना युक्त दीवालें, पानी, शंकु के आकार की संरचनाएँ, वहाँ का ताप, वहाँ का दाब, ये सभी किस प्रकार से उस कानी मछली को प्रभावित कर रही थी। यानी हम ये कह सकते हैं कि किसी भी प्राकृतिक आवास के जो जैविक कारक होते हैं वो अजैविक कारक के द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं या उससे प्रभावित होते हैं। या इसको इस तरह से भी कहा जा सकता है कि अजैविक कारक जो होते हैं वो जैविक कारक को प्रभावित करते हैं, नियंत्रित करते हैं और इन दोनों के बीच में एक संबंध पाया जाता है जिसे हम अंतर संबंध कहते हैं। किसी भी प्राकृतिक आवास में जो सजीव घटक हैं उनको तीन भागों में बांटा गया, पोषण के आधार पर उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। इससे पहले भी हमने देखा कि जो कानी मछलियां हैं वो अपमार्जक की भूमिका निभाती हैं। तो ये अपघटक और अपमार्जक क्या दोनों एक ही हैं या इन दोनों में कुछ अंतर है? आप लोगों से यह प्रश्न पूछा जाता है कि अपघटक किसे कहते हैं, इसकी हमारे पर्यावरण या प्राकृतिक आवास में क्या भूमिका है। वहीं अपमार्जक किसे कहते हैं, इसकी हमारे पर्यावरण या प्राकृतिक आवास में क्या भूमिका है। तो बच्चों, अपमार्जक और अपघटक दोनों एक जैसा कार्य करते हैं, दोनों ही सफाई मित्र कहलाते हैं, लेकिन दोनों में अंतर भी है। तो चलिए देखते हैं दोनों में क्या अंतर है। अपघटक यानी डिकम्पोजर्स जो होते हैं वो मृत जीवों के शरीर में प्रवेश करते हैं और प्रवेश करके जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में तोड़ते हैं और फिर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। यानी ये मृत जीवों के शरीर में प्रवेश कर कॉम्प्लेक्स फॉर्म को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं और फिर वहाँ से अपना भोजन ग्रहण करते हैं। ये सूक्ष्म जीव होते हैं जिसके अंतर्गत कवक और जीवाणु आते हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि ऐसे सूक्ष्म जीव जो जीवों, मृत जीवों के शरीर से अपना भोजन ग्रहण करते हैं उसे हम अपघटक कहते हैं। लेकिन मृत जीवों के शरीर से कैसे ग्रहण करते हैं, तो जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ के रूप में बदलते हैं और फिर भोजन का ग्रहण करते हैं, उसे हम अपघटक कहते हैं। वहीं अपमार्जक, जिसे अंग्रेजी में स्केवेंजर कहा जाता है, आपने देखा होगा कौवा, ये डायरेक्ट मृत शरीर से को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने उदाहरण देखा कानी मछली का। कानी मछली जो है वह भी अपमार्जक की भूमिका निभा रही है अपने प्राकृतिक आवास यानी कुटुमसर की गुफा में। यानी कौवा और कानी मछली दोनों क्या कार्य कर रहे हैं? ये मृत शरीर को डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष रूप से अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, यानी भोजन के रूप में ये मृत शरीर को डायरेक्ट ग्रहण कर लेते हैं, प्रत्यक्ष रूप से ग्रहण कर लेते हैं। इसे ये अपमार्जक है। यानी एक अंतर यहाँ पर यह है कि अपमार्जक जो होते हैं मृत शरीर को प्रत्यक्ष रूप से भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं, जबकि अपघटक जो होते हैं वो क्या करते हैं, मृत शरीर में प्रवेश करके जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में बदलते हैं और फिर वहाँ से भोज्य पदार्थों को ग्रहण करते हैं। हम मनुष्यों पर ताप, दाब, मृदा, नमी, पहाड़, चट्टान, इन सभी का प्रभाव पड़ता है। ये सभी भौतिक कारक कहलाते हैं, जिसे हम अजैविक घटक कहते हैं, और मनुष्य जैविक घटक का एक उदाहरण है। यानी हम ये कह सकते हैं कि भौतिक कारक यानी अजैविक घटकों का कहीं ना कहीं जैविक घटक पर प्रभाव पड़ता है। यानी किसी भी पर्यावरण या प्राकृतिक वास के जैविक और अजैविक घटक परस्पर अंतर संबंधित होते हैं। इस बात को समझने के लिए बच्चों आप एक क्रियाकलाप करें। यह क्रियाकलाप आपको स्वयं से घर में करना है। इस क्रियाकलाप को करने के लिए आपको एक तालिका का निर्माण करना है। ये जो तालिका है वह इस आधार पर आप बनाएंगे कि वस्तु और वह किससे बनी हुई है और वो वस्तु की प्राप्ति का स्रोत क्या है। बच्चों, हम सुबह से उठकर रात को सोते तक विभिन्न प्रकार के कार्यों को करते हैं। जैसे हम सांस लेते हैं, सांस लेने के लिए हम ऑक्सीजन गैस का उपयोग करते हैं और ऑक्सीजन गैस कहाँ से मिलती है? पेड़ पौधों से। ये इस बात से तो आप भली भांति परिचित हैं। वहीं हम टूथब्रश का उपयोग करते हैं। टूथब्रश किससे बना हुआ है? प्लास्टिक से। और ये प्लास्टिक किससे प्राप्त होता है? तो पेट्रोलियम पदार्थों से। इसी तरह से आप किताबें और कॉपियों का उपयोग करते हैं। किताब और कॉपियां कागज़ से बनी हुई हैं और ये कागज़ पेड़ पौधों से प्राप्त होते हैं। पेन का उपयोग करते हैं आप, और पेन जो है वो प्लास्टिक यानी पेट्रोलियम पदार्थों से बना हुआ है। तो इस प्रकार से विभिन्न कार्यों की सूची का निर्माण आप करेंगे और कार्यों की सूची का निर्माण कर उस कार्य को करने के लिए कौन-कौन से वस्तुओं का आप उपयोग कर रहे हैं वह भी सूची में दर्ज करेंगे। साथ ही साथ आप यह भी देखेंगे कि उस वस्तु के निर्माण के लिए किस पदार्थ की आवश्यकता होती है या वह वस्तु कहाँ से प्राप्त होती है।
इस क्रियाकलाप को करने के दौरान आप इस बात को समझ जाएँगे कि पर्यावरण में जैविक और अजैविक घटक जो होते हैं वो परस्पर संबंधित हैं। इन सारणी को देखकर आप यह आसानी से बता पाएँगे कि हम मनुष्यों का जो जीवन है, यानी हमारा जो जीवन है, वो कहीं ना कहीं बहुत सारे जीवों पर भी निर्भर करता है और बहुत सारे अजैविक कारकों पर भी निर्भर करता है। यानी हम अपना जीवन यापन करने के लिए इन जैविक और अजैविक कारकों पर निर्भर करते हैं और यही निर्भरता जो होती है वह एक प्रकार का संबंध स्थापित करती है। इसी संबंध को हम अंतर संबंध कहते हैं।
प्राकृतवास एवं पर्यावरण के घटकों के मध्य अंतर संबंध। The inter relationship between natural component in a habitat. आइए हम अपने प्राकृतवास और पर्यावरण के सजीव निर्जीव घटकों के मध्य अंतर संबंध को जानें। क्रियाकलाप एक, आप सुबह सोकर उठने के बाद से रात में सोने तक अपनी दिनचर्या को कुछ समय तक सोचें और एक दिन में आपके द्वारा उपयोग में लाई गई आवश्यक वस्तुओं की सूची बनाएँ। सूची में आपके सांस लेने के लिए आवश्यक हवा, उपयोग में लाया गया टूथब्रश, पानी, दूध या चाय जो आप पीते हैं आदि सभी चीज़ों को शामिल करें। अब इस सूची की वस्तुओं के सामने उनकी प्राप्ति के स्रोत लिखें। जैसे आपके कपड़े यदि सूत से बने हैं तो सूत कपास के पौधों से प्राप्त होता है और आपकी चप्पल यदि प्लास्टिक से बनी है तो प्लास्टिक पेट्रोलियम पदार्थ से प्राप्त होता है। दिखाई गई सारणी एक दिन की दिनचर्या के आधार पर बनाई गई है। यदि हम इसे एक सप्ताह, एक माह, एक वर्ष अथवा पूरे जीवन काल के लिए बनाते हैं तो अन्य सजीव और निर्जीव घटकों पर हमारी अंतर्निर्भरता स्पष्ट रूप से दिखाई देगी। हमारे लिए अनिवार्य अजैविक घटक कौन-कौन से हैं? ऐसे जैविक घटक कौन-कौन से हैं जिनके बिना हमारा जीवन असंभव है? अब आपको यह एहसास हुआ होगा कि हम कई जीवों से संबंध रखते हैं, कुछ बहुत जरूरी, कुछ कम महत्वपूर्ण। ऐसे ही सभी का जीवन विभिन्न जीवों पर निर्भर है, अर्थात सभी जीवों के मध्य अंतर संबंध है, चाहे वह आप हो या गुलाब, शेर हो या फफूंद। प्रत्येक जीव किसी न किसी समुदाय का हिस्सा है, वह अन्य सजीव व निर्जीव घटकों से जुड़ा है।
इस क्रियाकलाप को करने के पश्चात बच्चों, आप ये समझ चुके हैं कि हमें अपना जीवन जीने के लिए कौन-कौन से अनिवार्य जैविक घटक की आवश्यकता होती है। यानी हमें अपना जीवन यापन करने के लिए अनिवार्य जैविक घटक पेड़ पौधों पर निर्भर रहना होता है। इसी तरह से हमारे आसपास बहुत सारे अजैविक घटक भी हैं और ये अजैविक घटक जो हैं मृदा, फास्फोरस, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम इत्यादि हैं, जो हमारे लिए अनिवार्य जैविक घटक के उदाहरण हैं। जिस तरह से पर्यावरण के सजीव और निर्जीव घटक आपस में संबंधित होते हैं, उसी तरह से किसी भी पर्यावरण के सजीव घटक यानी एक जीव दूसरे जीव से भी परस्पर संबंधित होता है। इस बात को कैसे जानेंगे? इस बात को जानने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय पशु कौन है? वन भैंसा है। वन भैंसा आपने देखा ही होगा। देखिए वन भैंसा, ये जो वन भैंसा है ये कहाँ रहता है? तो ये दलदली स्थानों पर या नदी के किनारों पर रहता है और साथ ही साथ यह घास या अन्य पेड़ पौधों को भोजन के रूप में ग्रहण करता है। चलिए इस उदाहरण से हम जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे किसी भी प्राकृतिक वास के एक जीव जो होते हैं वो दूसरे जीव पर निर्भर करते हैं। देखिए ये जो वन भैंसा है, यह वन भैंसा जो है वह घास को खाता है। घास जो है वो सूर्य से ऊर्जा ग्रहण करती है। सूर्य से ऊर्जा ग्रहण करके घास जो है वो अपना भोजन स्वयं बनाती है, क्योंकि घास कैसे होते हैं? हरे रंग के होते हैं। हरे रंग के होते हैं यानी इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की सहायता से ये सूर्य की सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं, यानी अपना भोजन स्वयं निर्मित करते हैं। इसलिए यहाँ पर घास किसका उदाहरण है? उत्पादक का। इस घास को किसने खाया? वन भैंसा ने। वन भैंसा जो है वो पौधों से अपना भोजन सीधे प्राप्त कर रही है, इसलिए कैसे जीव हुए? शाकाहारी। इसे हम प्राथमिक उपभोक्ता भी कह सकते हैं। अब इस वन भैंसा को किसने खाया? शेर ने। यानी शेर जो है वो द्वितीयक उपभोक्ता हुआ और शेर कैसा जीव है? मांसाहारी। तो इस उदाहरण में आपको दिखाई दे रहा है कि ऊर्जा जो है वो सूर्य से घास में जा रही है, घास से वन भैंसा में जा रही है और वन भैंसा से शेर में स्थानांतरित हो जा रही है। यानी कि हमारे चारों ओर जितने भी सजीव हैं वे कहीं ना कहीं ऊर्जा के लिए एक दूसरे से संबंधित हैं। उसी प्रकार भोजन के लिए भी वो एक दूसरे से संबंधित है, क्योंकि इसी उदाहरण में हमने देखा कि घास को खाया वन भैंसा ने, वन भैंसा को खाया शेर ने। यानी प्राकृतिक आवास के सभी सजीव यानी एक जीव दूसरे जीव से भोजन और उससे प्राप्त होने वाली ऊर्जा के आधार पर परस्पर संबंधित होते हैं।
यानी यह जो संबंध है इसका आधार क्या है? भोजन और भोजन से प्राप्त होने वाला ऊर्जा। ऊर्जा के इस प्रवाह को हम खाद्य श्रृंखला भी कह सकते हैं, क्योंकि इसी उदाहरण में आपको दिखाई दे रहा है कि जो पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधों को कौन खा रहा है? वन भैंसा। वन भैंसा को कौन खा रहा है? शेर। यानी यहाँ पर एक क्रम चला आ रहा है, ऊर्जा का जो प्रवाह है वो एक दिशा में हो रहा है और भोजन को खाने के लिए भी एक श्रृंखला का निर्माण हो रहा है, यानी कौन किसको खाएगा कि इसके आधार पर एक जीव दूसरे जीव पर क्रमशः निर्भर कर रहे हैं। यहाँ पर एक श्रृंखला का निर्माण हो रहा है, इस श्रृंखला को ही हम खाद्य श्रृंखला या आहार श्रृंखला कहते हैं। चलिए आइए इस बात को एक और उदाहरण से अच्छी तरीके से समझते हैं। आपके सामने यह एक चित्र दिखाई दे रहा है। इस चित्र में आप देख पा रहे हैं कि सूर्य जो है वो ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। बच्चों, हमारे पारिस्थितिक तंत्र या किसी भी प्राकृतिक वास में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन होता है? सूर्य होता है। सूर्य की जो ऊर्जा है उसको ग्रहण किया किसने? इन हरे पौधों ने। ये हरे पौधे जो हैं वो क्लोरोफिल की उपस्थिति और सूर्य के प्रकाश की सहायता से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, यानी सूर्य के सौर ऊर्जा को ये रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। चूंकि पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं निर्मित कर रहे हैं, इसलिए ये उत्पादक कहलाते हैं। आपसे यह पूछा जाता है कि उत्पादक का उदाहरण लिखिए। बच्चों, उत्पादक हरे पेड़ पौधे होते हैं। देखिए, अब इन हरे पेड़ पौधों को खाया किसने? टिड्डे ने। टिड्डा अपना भोजन इन पौधों से डायरेक्ट ले रहा है, यानी सीधे उन पौधों को खा रहा है। चूंकि ये पौधों को सीधे खा रहा है इसलिए शाकाहारी है। शाकाहारी मतलब ये प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आएंगे। प्राथमिक उपभोक्ता को अब किसने खाया? मेढक ने। यानी आप यहाँ देख रहे हैं टिड्डे को किसने खाया? मेढक ने। मेढक जो है यहाँ पर क्या हो गया? द्वितीयक उपभोक्ता। और मेढक ने चूंकि टिड्डे को खाया है इसलिए वह कैसा जीव है? मांसाहारी। अब मेढक को किसने खा लिया? सांप ने। यानी सांप जो है यहाँ पर क्या है? तृतीयक उपभोक्ता है। और सांप किसका भोजन बन गया? तो सांप भोजन बन गया बाज का। बाज जो है वो उच्च मांसाहारी जीव हैं और ये कहलाते हैं चतुर्थ उपभोक्ता। अब बाज की मृत्यु होने के पश्चात इस बाज के शरीर को सड़ाने और गलाने का काम कुछ सूक्ष्म जीव करते हैं, जैसे कवक या जीवाणु। ये सूक्ष्म जीव हैं वो अपघटक कहलाते हैं। अपघटक का काम क्या है? अपघटक जो होते हैं वो उत्पादक या उपभोक्ता के मृत शरीर को सड़ाते हैं। सड़ाते हैं यानी जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करते हैं और उसके बाद अपना भोजन ग्रहण करते हैं। तो इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा है बच्चों कि किस प्रकार एक जीव दूसरे जीव पर अपने भोजन के लिए निर्भर करता है, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जो जीव होते हैं वो अपने भोजन के लिए या ऊर्जा की प्राप्ति के लिए एक दूसरे पर क्रमशः निर्भर करते हैं। यहाँ पर हरे पेड़ पौधों को खाया टिड्डे ने, टिड्डे को खाया मेढक ने, मेढक को सांप ने और सांप को बाज ने, और बाज की मृत्यु के पश्चात उसके शरीर का अपघटन किया अपघटक ने। यहाँ ये क्रम चलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, एक क्रम, एक श्रृंखला बनी हुई है, इसीलिए इसे हम क्या कहेंगे, आहार श्रृंखला या खाद्य श्रृंखला। यानी खाद्य श्रृंखला क्या है? वह श्रृंखला जिसमें जीव एक दूसरे से संबंधित होते हैं भोजन और ऊर्जा की प्राप्ति के लिए। भोजन और ऊर्जा की प्राप्ति के आधार पर श्रृंखलाएं जो होती हैं वो अलग-अलग प्रकार की होती है। जो श्रृंखला अभी हमने देखी, ये जो श्रृंखला थी वो घास या स्थलीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली थी, पर हमारे आसपास तो कुछ ऐसे भी जीव पाए जाते हैं जो पानी में रहते हैं, जैसे मछली, कीड़े मकोड़े। वहीं कुछ ऐसे भी पौधे होते हैं जो पानी में पाए जाते हैं, वहां पर भी तो खाद्य श्रृंखला होती होगी। तो चलिए एक और उदाहरण देखते हैं जलीय खाद्य श्रृंखला का। ये जलीय खाद्य श्रृंखला के लिए शैवाल जो होते हैं वो उत्पादक होते हैं। इससे पहले भी आप यह जान चुके हैं बच्चों कि हरे शैवाल जो होते हैं वो उत्पादक की भूमिका निभाते हैं, क्योंकि इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है और क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण ये जो शैवाल होते हैं वे भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा स्वयं के भोजन का निर्माण करते हैं। इन शैवाल के द्वारा बने हुए भोजन को कौन खाता है? जली पिस्सू। जली पिस्सू जो होते हैं वो अपने भोजन के लिए इन शैवालों पर निर्भर करते हैं। यानी ये कैसे हो गए? शाकाहारी, क्योंकि ये सीधे किसको ग्रहण कर रहे हैं? शैवाल को। जली पिस्सू को छोटी मछली ने खाया। छोटी मछली जो है उदाहरण हो गई द्वितीयक उपभोक्ता की, यानी ये कैसी हो गई? मांसाहारी। छोटी मछली को खा लिया बड़ी मछली ने, बड़ी मछली तृतीयक उपभोक्ता, और यह भी कैसी है? मांसाहारी, क्योंकि इसने किसको खाया? छोटी मछली को। अब इस बड़ी मछली को किसने खा लिया? बतख, बगुला या सारस ने, जो कि कैसे हैं? उच्च मांसाहारी हैं, और ये उदाहरण है आपके चतुर्थ उपभोक्ता के। तो इस खाद्य श्रृंखला में आप देख रहे हैं बच्चों कि शैवाल, शैवाल से जल पिस्सू, जल पिस्सू से छोटी मछली, छोटी मछली से बड़ी मछली और बड़ी मछली के बाद बतख, बगुला या सारस तक ऊर्जा का प्रवाह क्रमशः हो रहा है, एक श्रृंखला में हो रहा है, इसलिए यह भी एक खाद्य श्रृंखला का उदाहरण है। चूंकि ये सारे जीव किसमें पाए जा रहे हैं? पानी में पाए जा रहे हैं, इसलिए इस प्रकार की जो खाद्य श्रृंखला है वह जलीय खाद्य श्रृंखला का एक उदाहरण है।
चलिए खाद्य श्रृंखला का एक और उदाहरण हम देखते हैं जहां शैवाल जो है वो उत्पादक की भूमिका नहीं निभा रहे हैं, अपितु अन्य दूसरे हरे पौधे जो पानी में पाए जाते हैं वो उत्पादक की भूमिका निभाते हैं। देखिए, हरे पेड़ पौधे जो पानी के अंदर पाए जा रहे हैं, ये हरे पेड़ पौधे भी वही क्लोरोफिल की सहायता से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर स्वयं के भोजन का निर्माण कर रहे हैं। इनके द्वारा निर्मित जो भोजन है उसको कीड़े मकोड़े खा रहे हैं, यानी कीड़े मकोड़े क्या हो गए? प्राथमिक उपभोक्ता यानी शाकाहारी। अब ये कीड़े मकोड़ों को खा लिया मेढक ने, तो मेढक जो है वो द्वितीयक उपभोक्ता हो गया और ये हो गया मांसाहारी। मेढक को खा लिया सांप ने और सांप जो है वो कहला है तृतीयक उपभोक्ता और ये कहलाएगा मांसाहारी। तो यहाँ भी इस श्रृंखला में भी आपको यह दिखाई दे रहा है कि किस प्रकार जो जीव हैं वो एक दूसरे से भोजन और ऊर्जा की प्राप्ति के लिए परस्पर संबंधित है और यहाँ पर एक क्रम आपको दिखाई दे रहा है और चूंकि यह क्रम है इसलिए इस क्रमिक श्रृंखला को हम खाद्य श्रृंखला या आहार श्रृंखला कहते हैं। यानी आहार श्रृंखला वह श्रृंखला है जिसमें सभी जीव एक दूसरे से क्रमशः भोजन को ग्रहण करने के आधार पर क्रम से जुड़े हुए होते हैं। यह खाद्य श्रृंखला कहलाती है। हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर में कुटुमसर गुफा पाई जाती है। इस कुटुमसर गुफा में बहुत अधिक अंधेरा है और यहाँ पर एक विशेष प्रकार की मछली पाई जाती है जिसे हम अंधी मछली कहते हैं। यह मछली एक विशेष प्रकार की खाद्य श्रृंखला को बनाए रखी हुई है जिसे हम अपमार्जक खाद्य श्रृंखला कहते हैं। यह खाद्य श्रृंखला अपमार्जक खाद्य श्रृंखला क्यों है और अपमार्जक खाद्य श्रृंखला का एक उदाहरण लिखिए। कुछ इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि यह अपमार्जक खाद्य श्रृंखला क्या है। ये जो अंधी मछलियां हैं यह कुटुमसर की गुफा में पाए जाने वाले मृत पौधे और जंतुओं को खाती है और इस कानी मछली को फिर चमगादड़ खा लेते हैं। यानी आप ये देख पा रहे हैं कि मृत पौधे एवं जीव जंतु हैं। इस मृत पौधे एवं जीव जंतुओं को खा लिया इस कानी मछली ने या अंधी मछली ने, और इस अंधी मछली को भोजन बनाया वहां रहने वाले चमगादड़ ने। तो ये जो खाद्य श्रृंखला है यह अपमार्जक खाद्य श्रृंखला का एक उदाहरण है। क्यों? क्योंकि कानी मछली ने मृत जीव जंतुओं से अपना भोजन प्राप्त किया। अपमार्जक का मतलब होता है ऐसे जीव जो अपना भोजन मृत जीवों से सीधे प्राप्त करते हैं। जैसे आपने कौवा देखा है, कौवे जो होते हैं वो मृत शरीर से डायरेक्ट अपना भोजन ग्रहण करते हैं। चूंकि कानी मछली मृत पौधे एवं जंतुओं को प्रत्यक्ष रूप से खाकर अपना पोषण प्राप्त कर रही हैं, इसलिए यह जो खाद्य श्रृंखला है, यह खाद्य श्रृंखला जो है वो अपमार्जक खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत आता है।